Hello friend, welcome to my YouTube channel cool engineer YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Facebook life time के लिए कैसे वेरीफाई करते हो, क्या क्या प्रोसेस होता है, बहुत ही लंबा प्रोसेस होता है, का पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको पूरा का पूरा जानकारी बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, मैं आपका पूरा का पूरा यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। तो आप अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ में बेल आइकन नोटिफिकेशन उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि मैं ऐसे फेसबुक के रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ और आप मेरे वीडियोस मिस ना कर पाए। तो चलिए चलते हैं अपने फेसबुक के अकाउंट की तरफ। तो यहाँ पर है मेरी फेसबुक की आईडी। अगर आप मुझे फ्रेंड नहीं हो तो आप मुझे ऐड कर लेना और मेरे डीपी पे पंद्रह बीस कमेंट कर लेना, तो मैं आपकी भी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लूँगा। तो गाइस, सबसे पहले आपको बता दूँ कि हमें ये आइडेंटिटी क्यों कंफर्म कर देनी है, अपने चैनल को फुल्ली वेरीफाइड कैसे क्यों करें। तो इसके अगर हमने अपने चैनल को फुल्ली वेरीफाइड करा तो हमारी आईडी कभी भी डिसेबल नहीं होगी, कोई भी हमें प्रॉब्लम नहीं आएगा आईडी का, कोई भी एक बार आइडेंटिटी कभी हमारी आईडी उड़ भी नहीं सकती। तो इस वीडियो में आपको पूरा पूरा बताने वाला हूं कि कैसे आप अब करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर है मेरे फेसबुक का प्रोफाइल, यहाँ पर आप देख सकते हो। फेसबुक प्रोफाइल के बाद आपको आना है फेसबुक ऐप के अंदर। यहाँ पर आपको ऐप के अंदर आपको थ्री लाइन्स दिखाई दे रही हो, तो सिंपली उस पर क्लिक कर दीजिए। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर ध्यान से देखिए, आप स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो देखिए, तभी आपको समझ में आएगा, क्योंकि प्रोसेस बहुत ही लंबा है। तो चलिए यहाँ पर थ्री लाइंस पर क्लिक करके कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपली उस पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग ऑप्शन मिले पर उस पर क्लिक कर देना है। तो सबसे पहला वाला ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल रहा है पर्सनल इंफॉर्मेशन, तो उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना एक याद रखना पड़ेगा काम कि आपका नेम जो है वो आपका नेम ओरिजिनल नेम होना चाहिए। यहाँ पर आप कोई भी या फिर कुछ भी डालते हो, एडिटर बॉय या फिर कुछ भी डालते हो, कूल बॉय, वैसा आपका नाम नहीं रखना है। जो अपनी आइडेंटिटी पर आपका नाम है, जैसे आधार कार्ड पर, पैन कार्ड कर अपना नाम है, वही नाम यहाँ पर डाल देते हो। जैसे कि यहाँ पर आप मेरा नाम देख सकते हो, मेरा नाम यहाँ पर ऑलरेडी मैंने जो मेरी आईडी पर है वही यहाँ पर डाला हुआ है। ईमेल आपको एड्रेस यहाँ पर डाल देना है। ईमेल एड्रेस कोई भी अगर प्रॉब्लम हुआ तो आपको ईमेल आ जाता है तुरंत ही, इसलिए ईमेल एड्रेस भी डाल देना। और आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर भी डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर नहीं है तो सिंपली मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पर जाने के बाद आप आपका यहाँ पर नेम, ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर आपके यहाँ पर तीन भी ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे। अब आप बात आती है नीचे आइडेंटिटी कंफर्मेशन, तो सिंपली आप पर उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह से बोल रहा है, you might be asked to provide proof of your identity, जो कुछ लिखा हुआ है। उसके नीचे आपको दिखाई दे रहा है कंफर्म your identity, तो सिंपली उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा।
तो आपको यहाँ पर बोल रहा है चूज़ कंट्री, तो यहाँ पर नो कंट्री सेलेक्टेड, तो सिंपली सेलेक्ट बटन पर क्लिक करके आप अपनी कंट्री सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर सर्च कर देता हूँ मैं अपनी कंट्री, तो यहाँ पर मैं इंडिया में हूँ तो यहाँ से मैं इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। इंडिया सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर बोल रहा है secure your account, confirm your primary country, provide a photo ID. तो सिंपली हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बोल रहा है are you sure to need your confirm your identity. तो सिंपली आपको एस कंटिन्यू पर क्लिक कर यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं कि आप अपने मोबाइल ऐप से यहाँ पर कोई भी प्रोटेक्शन वाला कोड जनरेट कर सकते हो या फिर टेक्स्ट मैसेज एसएमएस द्वारा आप अपना कोड जनरेट कर सकते हो। तो मैं सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ ताकि ये थोड़ा सा इजी लग रहा है मुझे। तो सिंपली हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको सामने दिखाई देगा। अगर आप किसी और नंबर से यहाँ पर आइडेंटिटी कंफर्म करना चाहते हो तो यहाँ पर आप किसी और नंबर से भी आइडेंटिटी कंफर्म कर सकते हो। तो मैं पहले वाला ही अभी जो मैंने नंबर यहाँ पर डाला था वो इसी नंबर से आइडेंटिटी कंफर्म करने वाला हूँ, तो इसलिए मैंने इसी नंबर पर सेलेक्ट कर दिया है। सिंपली आप कंटिन्यू नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपको एक कोड आ जाएगा, तो यहाँ पर आपको कोड डाल देना है। तो सिंपली मैं यहाँ पर कोड डालता हूँ। तो यहाँ पर मैंने कोड डाल दिया है, तो सिंपली आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया। अब आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ अपना फेसबुक आईडी का। तो सिंपली यहाँ से अपना पासवर्ड डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपना फेसबुक का पासवर्ड डाल दिया है, तो सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर दूँगा। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो सिंपली आपको डन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं डन पर क्लिक कर देता हूँ। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने यहाँ पर आपको ओपन हो जाएगा। तो आपको बोल रहा है कि अगर आपके प्राइमरी लोकेशन यहाँ से ऑन कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो तो कर लो, नहीं तो आपको सिंपली कंफर्म लोकेशन पर क्लिक कर देना है। तो देखते हैं अपनी यहाँ पर लोकेशन हो गई है, होती है या नहीं। तो यहाँ पर अपनी लोकेशन हो गई है दैट्स. तो यहाँ पर आपको एक ग्रीन टिक दिखाई दे रही है। तो सिंपली आपको अपना जी अपनी लोकेशन मोबाइल की ऑन करके रख देनी है, तो अब आपको यहाँ पर हो जाएगा। तो सिंपली आपको वेरीफाई एड्रेस पर क्लिक कर देना है। नीचे आपको वेरीफाई एड्रेस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो सिंपली आपको यहाँ पर बोल रहा है कि confirm your location in two ways. तो आप यहाँ पर तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो सिंपली आपको अपना यहाँ पर एड्रेस फिल कर देना है, जो आपका ओरिजिनल एड्रेस है, जैसे कि आपके आधार कार्ड पर आपका जो एड्रेस है वही यहाँ पर एड्रेस डाल देना है। तो यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर, फ़ोन नंबर बोल रहा है, तो मैं अपना ये सारी डिटेल्स मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ।
तो ये सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पर फिल कर दी। यहाँ पर मैंने एड्रेस डाला, यहाँ पर सिटी नेम, यहाँ पर स्टेट नेम और यहाँ पर अपना पिन कोड भी डाल दिया है। तो सिंपली आप ऐसे राइट पर क्लिक कर देंगे। राइट पर क्लिक करने के बाद कुछ नेक्स्ट वाला बटन आपको दिखाई दे रहा होगा, तो सिंपली इस पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देखते हैं किस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। तो your details has been sent to our service provider, तो यहाँ पर आपको बोल रहा है। अब आपको सिंपली नेक्स्ट वाला बटन देख रहा है, तो आप अपनी यहाँ पर डिटेल्स चेक कर सकते हैं कि अपनी डिटेल्स बराबर है या नहीं। तो सिंपली मैं नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देता हूँ ताकि, क्योंकि मेरी डिटेल्स सारी ओके है। तो सिंपली नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देते हैं। तो आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन दिखाई दे रहा है कि इंटर योर आइडेंटिफिकेशन नंबर। अगर आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको बोल रहा है कि we don't accept Aadhaar number. तो अगर आपके पास वोटर आईडी है या फिर PAN PAN card ID, PAN card है, या फिर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पासपोर्ट होगा, तो उसका नंबर आपको यहाँ पर डाल देता हूँ। तो जैसे कि मैं यहाँ पर अपना वोटर कार्ड या पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपने पैन कार्ड का नंबर डाल दिया है। तो सिंपली मैं सेलेक्ट पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा। तो नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का आपके सामने दिखाई दे रहा है कि आपने किस किस टाइप का आईडी प्रूफ यहाँ पर अपलोड करने वाले हैं। तो सिंपली मैंने पैन कार्ड का नंबर अभी अभी डाला हुआ था और यहाँ पर आपको पैन कार्ड दिखाई दे रहा है। तो सिंपली मैं उस पर क्लिक करूँगा और आपको नेक्स्ट वाला बटन ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो सिंपली उस पर भी क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पर सिंपली अपना पैन कार्ड का या फिर अदर आइडेंटिटी का यहाँ पर फ़ोटो ले लेना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर ले लेता हूँ। तो मैंने कुछ इस तरीके से आपको यहाँ मेरा फ़ोटो ले लिया है। तो अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाला और आपको रिटेक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो मेरा फ़ोटो बहुत ही सबमिट और रिटेक का फ़ोटो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो मेरा फ़ोटो अच्छे से आ चुका है, तो मैं सबमिट पर क्लिक कर दूँगा। तो यहाँ पर मैं सबमिट पर क्लिक कर दिया हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा कुछ देर यहाँ पर लोड हो रहा है। तो यहाँ पर यहाँ पे पूरा पूरा हो गया है प्रोसेस, कम्प्लीटली लोड हो चुका है। तो आपको एक नीचे फिनिश नाम का बटन दिखाई दे रहा है, तो सिंपली उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपका जो कंप्लीटेड है टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ये एक ही एक ही जो है कंप्लीट हो गई है प्रोसेस। उसके बाद आपको यहाँ पर प्राइमरी कंट्री लोकेशन और पर्सनल आईडी यहाँ पर आपको दोनों पेंडिंग में दिखाई दे रही है। तो रिमेनिंग दो है पेंडिंग में रह गया है। तो आपको क्या करना है, तो सिंपली अब अपनी आइडेंटिटी कंफर्मेशन का स्टेटस जानने के लिए आप वापस से थ्री लाइंस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाता है। तो सिंपली उस पर क्लिक करके वापस से आप सेटिंग्स पर क्लिक कर देना और यहाँ पर आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन दिखेगा। तो सिंपली आपको ये ऑप्शन मिलेगा आइडेंटिटी कंफर्मेशन। तो सिंपली उस पर क्लिक करने के बाद आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो दो जो केसेस है जो हमने आइडेंटिटी कंफर्मेशन वो कंप्लीट हो चुका है और जो लोकेशन का है सिर्फ लोकेशन का यहाँ पर रह गया है। तो सब जो अब आपके एड्रेस जो हमने अभी अभी डाला है तो उस पर एक पोस्ट ऑफिस से एक फेसबुक की तरह से नोटिफिकेशन किया एक कोड आता है, तो वो कोड आपको इस आइडेंटिटी में डाल देना पड़ता है। वो डाल कोड आने के बाद आप वो कोड डालने के बाद पूरा का पूरा आपका आईडी यहाँ पर हो जाएगा कंफर्म। तो यहाँ पर आप कंप्लीटेड में टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन और पर्सनल आईडी का आपको कंफर्म हो गया, तो रिमेनिंग आपका जो प्राइमरी कंट्री लोकेशन है वही यहाँ पर रह गया है। तो सिंपली आप अगर आपका जो कोड आता है तो कोड आने के बाद आपको यहाँ पर अपना कोड डालना पड़ेगा। कोड डालने के बाद आपका आ, आपका फेसबुक आईडी पूरा का पूरा कंफर्म हो जाएगा। तो बस गाइस इतना ही था इस वीडियो में। आपको वो कोड डालने के बाद आपको अभी अपनी आईडी कंफर्म कर लेनी है। कंफर्म करने के बाद आपकी आईडी कभी भी उड़ेगी नहीं, कभी भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो बस गाइस आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें और मेरे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टिल then.